तो फ्रेंड्स T20 सीरीज 2-1 से जीतने के पाद इंडिया वर्दिस श्रिलंका अब ODI सीरीज भी स्टार्ट होने वारी है तीन मैंचो की ODI सीरीज तो इसके बारे मैं मैं आपको प्रेडिक्शन दूँगा कौन सी टीम का प्रड़ा भारी है पर उससे पहले हम दोनों टीम के स्कॉर्ट पे भी नज़र डालते हैं और क्या इन दोनों टीम्स की एक्सपेक्टेड प्लेंग 11 हो सकती है उस पे नज़र डालते हैं ये इंडिया क प्राड कोली, शुबं गिल, सूरी कुमार यादव, श्रीयस अईयर, केल राहूल ऐस विकेट कीपर बैट्समन, इशान किशन ऐस विकेट कीपर बैट्समन, दैन और राउंडर वाशिंग्टन सुन्दर, यूजी चेहल, कुलदीप यादव, अक्षर पटेल, तो चार स्प प्रीद भूमरा, तो आप देख रही है, इस स्कौर्ड में कुछ नेम्स जो मिसिंग है, खास तोर से शिखर धवन, इनको ड्रॉप किया गया है, साथ में रिशप पंथ, रिशप पंथ, हालकि अभी एक्सिडेंट की वज़ा से क्रिकेट से बाहर है, बट औरिजनली इनको ODAI स्कौर्ड में नहीं लिया गया था, इस पे भी काफी बाते हुई थी कि क्या पंथ को ड्रॉप करना चीए था, और संजू सेमसन भी औरिजनली स्कौर्ड में जगा नहीं पना पाये थे, इनकी भी परफॉर्मस अच्छी जारी थी, और एक खास बात नोट टरने वाली ह कमबेक हो रहा है, आफटर इंजरी, छे महीने के बाद अब ये क्रिकेट में वापस आ रही है, और हम इंडिया की टीम देखे तो काफी स्ट्रॉंग नजर आ रही है, लग रहे है कि सीरिस को काफी सीरियसली ले रही है, इस येर जो वर्ल्ड कप होना है, ODAI का, तो उसको है, यहां प्लेसिस के लिए, जैसे शिकर धवन जैसे प्लेयर को इन्हें ड्रॉप करना पड़ा है, क्योंकि जगा नहीं बना पाए, जो बाकी ओपनर्स है, किशन और शुबं गिल, दोनों की अच्छी परफॉर्मस रही, तो जगा नहीं बन पाई, शिकर धवन के लिए, और इंडिया के स्कॉर्ड के अकॉर्डिंग जो प्लेंग 11 होने के मुझे चांसे लग रहे हैं पहले ओडियाई में, वो कुछ इस तरीके से रोईच शर्मा ओपनिंग करेगी, साथ में इशान किशन का लग रहा है कि ये सैकन्ड ओपनर होगा, हाला कि गिल की भी बड़ी इच्छी परफॉर्मस रही है ओडियाई में, बड़ इशान ने अपने पिछले ओडियाई में डबल सेंचुरी मारी थी, और स्लेक्टर्स ये कह चुकी है कि इशान किशन को ऐसे स्पेशलिस्ट विकेट कीपर कंसिडर किया जाए, तो विकेट कीपर भी दो ही है, यहां प इच्छी तरफ से बेस्ट वैट्स पन रहे है, सबसे अधा रन मारी है, तो यह रहेगा, देन नमबर पांच पे फड़ा सा यहां पर हो सकता है कि शायद सुरिय कुमार यादब को भी मौका मिल सकता है, फैंस चाते है कि सुरिय कुमार को मौका मिले, पिछले टी ट्वेंट के तो यह ओल टाइम बेस्ट बैट्स में नजर आ रहे है, मुझे एवी डिविलियर से भी बहतर टी ट्वेंटी में नजर आ रहे है, बट यह ओडियाई में अपनी जगह नहीं बना पाए है, और केल रहूल के लिए यहां पर प्रेशर वाली बात होगी, इनको वाइस कैप कैप्टन जो पिछले कुछ मैचिज रहे है, बांगला देश में वो जीती ही टीम इंडिया, बट इनकी बैटिंग पर असर आया, ऐसे कैप्टन यह बैटिंग उतना अच्छा नहीं कर पाए है, और इनके उपर प्रेशर है, हलाकि केल रहूल मेरे ख्याल से इन्होंने ओड काफी हो रहा है, प्लेस की वज़ा से, तो देखना होगा इंडिया किसको प्रेफर करती है, नमबर फाइब, मुझे लग रहा है, शायद केल रहूल को पहले ओडियाई में तो प्रेफर किया जाएगा, और देन इन नमबर सिक्स हार्दिक पांडिया, अच्छा यहां पर ए दोनों को खिला ले, और साथवे पे पांडिया को, कई लोग ऐसे लाइन अप बता रहे हैं, बट मुझे इसके चांसे बहुत कम लगते हैं, क्योंकि पांडिया अगर आप अगर आप नमबर साथ पे खिलाएगे, तो देट मींस आप एक प्रॉपर बॉलर की तरह खिला रह तो ऐसे सिक्स बॉलर ही हो सकते हैं, तो इसलिए लग रहा है कि राहूल और स्काई में से कोई एक ही होगा, और पांडिया ऐसे सिक्स बॉलर एंड एज नमबर सिक्स पोजिशन पे होगे, तैन वाशिंग्टन सुंदर के नमबर सेवन पे होने की चांस लग रही है, तो कि स स्पॉर्ट के लिए भी काफी कंपटिशन है, चहल भी है, कुलदीब भी है, बट सुंदर और अक्षर दोनों को ही टीम में जगा लगता है कि ज़्यादा डिजर्व करती है, यूजी चहल या मौमद शामी मुझे मुझे कोई लगता है कि कोई एक होगा, डिपेंडिक अप चहल को लगता है कि प्रैफर किया जाएगा, हाला कि इंडिया के पास अर्षदीब सिंग भी है, उम्रान मलिक भी है, बट शामी को अगर स्कॉर्ड में लिया है, तो इसका मतलब पहले ओडियाई में उसको प्रैफर किया जाएगा, डैन बूमरा डेफिनेटली होगे, और म इस्पेक्टिड इलेवन लगती है, फिर हम शिलंका के देखिए, तो शिलंका का ये स्कॉर्ड है जैसे आप स्क्रीन पे देख रही है, पथुम निसांका, अविश्का फरनैंडो, अशीन बंदारा, नुवंदू फरनैंडो, दसुन शनाका, देर कैप्टन, चरित असलांक धनंजिया डिसिल्वा, चमीका करूना रतने, वरिंदू हसरंगा, उसाल मैंडेस विकिट की पर, सदीरा समर विक्रामा, महीश थीकशाना, कसुन रजिथा, दिल्शान मदू शनाका, दुनित वैली लेगे, लहीरु कुमारा, जैफरे वेंडर से, प्रमूद मदूशान, इ इनका भी स्कौर्ड अच्छा है, फुल स्रेंट टीम पे है, और इनके जो बैट्समेन मुझे लग रहा है कि सीरीज में अच्छा कर सकते हैं, निसांका और कुसाल मैंडेस, इनके ये दोनों ओपनर्स, इन्होंने दो जर बाइस में काफी अच्छा परफॉर्म किये, पर इ असलांका की भी ओडियाई फॉर्मेंट में काफी अच्छी परफॉर्मस जा रही है, तो इनसे भी शिलंका को एक्स्पेक्टेड होगा, और एक जो प्लेयर मुझे लग रहा है कि सर्प्राइस पैकेच्ट साबित हो सकता है, अगर उसको मौका मिलता है, वो होगा जैफरी वेंडर से, तो हालकि ये एक लेक्स्पिनर है, और इनके पास औरेड़ी हसरंका के रूप में और राउंडर लेक्स्पिनर मौझूद है, जिसका ज़्यादा नाम है, बट मुझे लगता है कि वेंडर से भी सर्प्राइस कर सकता है, इंडियन बैट्समनों को, इसने कम ओड सांका और उसाल मेंडिस ओपनिंग करेगे, मेंडिस इस दियर विकेट कीपर बैट्समन, देन अविश्का फरनेंडो, चरित असलांका, धनंजिया डिसिल्वा, देन दशुन शनाका दियर कैप्टर नेट सिक्स, वनिंदू हसरंगा, करूना रतने, ठीक शाना, मदू शनाक और लहीरू कुमारा, तो ये शिलंका की प्लेइंग लेवन होने के चांसे है, जहांते हैं कि सीरिस का सवाल है, देखिए पलड़ा तो इंडिया का बारी है, इंडिया होम टीम भी है, इंडिया की काफी जो स्कॉर्ड है, प्लेइंग लेवन हो मजबूत भी नदर आ रही है कोई एक्सपेरिमेंटेशन नहीं है, अपनी फुल स्रेंथ टीम से ये जा रहे है, अलगी शिलंका की भी फुल स्रेंथ टीम है, बट ओडिया फॉर्मेट में ये थोड़ा स्रगल कर रही है पिछले कुछ सालों से, सो मुझे नहीं लगता कि शिलंका उतनी टकर दे पाएग वो बिलकुल सीरिस होके परफॉर्मस देगे, और सीरिस तो इंडिया जीतेगी, that is my prediction about the series, और मुझे इस सीरिस में clean sweep होता नजर आ रहा है कि इंडिया 3-0 से ये सीरिस जीतेगी, so that is my series prediction कि इंडिया clean sweep करके 3-0 से ये सीरिस जीतेगी, so friends देखते हैं कैसे रहता है इस सीरिस म इंडिया में ये सीरिस इसके जो मैचिस है वो दोपैर से स्टार्ट होगे, दोपैर एक बचके 30 मिनट से और इसको आप लाइब देख सकते हैं, डिजनी प्लस होट स्टार पे और साथ में स्टार स्पोर्ट्स, और क्योंकि सीरिस prediction मेरी 3-0 है, so first, second, third, ODI, इस तीनों में ही मेरी prediction है कि इंडिया जीत हासिल करने में सफर रहेगी, so let's see friends कैसे रहती है इस सीरिस और श्रिलंका कितनी टक्कर देती है, क्या इस सीरिस को रुमांचक बना पाती है, let's see.